प्रादेशिक नियोजन के अंतरगत हम लोग विकास का कार्ज कैसे किया जाता है विकास के लिए प्लानिंग कैसे बनाते हैं विकास अस्पेसल एरिया के लिए कैसे कार्ज करता है विकास की योजना ग्रामीन छेतरों के लिए कैसे कार्ज करता है इस पर हम लोग बात कर रहे हैं तो यहां बरतमान वीडियो में हम लोग देखेंगे कि ग्रामीन विकास के लिए ये कौन सा कार्ज करम भारत सरकार लाई है और वह कार्ज करम जो है किस तरह से ग्रामीन लोगो के रूप में आज मनरेगा किया का योगदान मनरेगा कहा तक सक्षम है प्रादेशिक नयोजन में हम लोगों ने देखा बुरूर के वीडियो में कि पहाड़ छेत्र का नयोजन कैसे करते हैं और उसका विकास कैसे होता है ड्रॉट प्रोन एरिया में क्या योजना कर सकते हैं और उसका विकास कैसे होता है अब यहां देखेंगे कि ग्रामीन योजना में ग्रामीन विकास के लिए जो नियोजन होता है भारत सरकार ने मनरेगा के माध्यम से किस परकार का योजना लाई है कैसे वह काम करता है ग्रामीन छेत्रों में कैसे ग्रामीन छेत्रों के लिए वह प्रदान करता है और विकास के क्या काम होते हैं तो यहां सबसे पहले मन रहेगाभा समाजिक प्रोजेक्ट है जिसके ढूछ प्रमुक्विश्यिस्ता है BISA की सबसे बिसालतम प्रोजेक्ट है world's largest प्रोजेक्ट एक और दूसरी बात है, most ambitious project है, सरबाधिक महत्वा कामची योजना है, यह समाज के लिए है, समाजिक लोगों के लिए है, world's largest and most ambitious and social project was designed as मन रहेगा, बिसुके विसालतम एवं सरबाधिक महत्वा कामची समाजी की योजना है, मन रहेगा, दसकीन बाज introduces यह सोसल मेजर, ग्रामीन भारत में काम करने का अधिकार, परदान करने की गरंटी देने वाली यही योजना है, यह गरंटी देती है, the right to work in rural India, ग्रामीन भारत में कार्ज करने के अधिकार की गरंटी देती है, फिर यह एक पावरफुल जन्तर के रूप में काम करता है, ग्रामीन बिकास के लिए, मन रहेगा इस एक पावरफुल इंस्टूमेंट for the growth of rural poors in इडिया, भारत में ग्रामीन बिकास के लिए एक सतिसाली जन के रूप में मनरेगा को लागू किया गया, जो मुखी रूप जिसका प्रभाव मुखी रूप से तीन जगह पड़ता है, पहला सोसल प्रोटेक्शन, इससे समाजिक सुरक्षा मिलती है, दूसरा आजीविका की सुरक्षा, गरीबूं को आजीविका एक का साधन मिल जाता ह इसे और वह सुरक्षित होता है, ये नहीं कि वह तुरत है और कल नहीं मिलेगा, नहीं, उसकी सुरक्षा, आजीविका की सुरक्षा भी प्रदान की जाती है, और तीसरी जो सबसे बड़ी है कि प्रजात्तांत्रिक ये देश है, तो प्रजात्तंत्र ससक्तिकरन के लिए यह लोईस्ट लेभिल से शुरुवात की जाए डेमोक्राइटिक इंपावर्मेंट किया जाए प्रयातांत्रिक ससक्तिकरन किया जाए इसके लिए यह एक महत्वा काम ची योजना के रुप में काम करता है यह सोसल आप देखेंगे एक सस्पस्ट कार्ड दिखा रहे हैं कि पावर समाजिक सोसल प्रोटेक्शन मिलता है लीवली हील हूड की सेक्यूरिटी मिलती है और साथ ही साथ डेमोक्राइटिक इंपावर्मेंट होता है इस प्रकार का जो एक्ट है मनरेगा दरिलेटेड एक्ट बाज पास्ट इन सेप्टेंबर 2005 में यह सबसे पहले नरेगा के नाम स से सुरू किया गया था और सबसे पहले यह 2008 इस भी में एक अप्रील से देश के 200 पिछडे जिलो में लागू किया गया और यह लागू करने का काम किसी ने किया ग्रामिन विकास मंत्राले के द्वारा लागू किया गया और उस समय अक्तूवर 2009 यानि गांधी जयनती के अबसर पर 2009 इस भी में 2 अक्तूवर को इसका नाम में महात्मा गांधी सब्द जोड़ दिया गया महात्मा गांधी नेशनल रूरल इंप्लोईमेंट गारंटी एक्ट M-G-N-R-E-G-A मन्रेगा कहा जाने लगा और यह है फ्लैक्सिप प्रोग्राम अब दे सिंट्रल गर्वर्मेंट है प्रा किंद्रिये सरकार का एक फ्लैक्सिप यानि अंब्रेला सिप्ड प्रोग्राम है जिसके तहत भग सारे कार्जे संपन की जाते हैं प्रोग्राम डाइ पर और दूसरा इंक्लूसिब रूरल ग्रोथ होफ एंडिया ग्रामी भारत का बिकास गरीबों की आजिविका और ग्रामीन भारत का बिकास इसमें आपको अस्पस्टूप से दिखता है कि यह जो फ्लैक्सिप प्रोग्राम अउप सेंट्रल गर्मेंट है वह अंब्पा में कि या जी विका के लिए और ग्रामीन भारत के विकास के लिए यह युजना काम कर रही है functional area क्या है मनरेगा is exclusively functional in rural area असपस रूप से भारत के ग्रामीन छेत्रों में यह मनरेगा कार्जरत है मनरेगा के द्वारा लाग प्राद प्रदान कह जाता है Every rural household with family members who have volunteered to do unaskilled labor gets right to participate ग्रामीन परिवार में से जो भी स्विच्छा पुरुबक unaskilled labor यानि अकुसल काम को पाने की इच्छा रखता है उसको उसमें लोग भागिदारी होने का अधिकार प्रदाम हो जाता है और साथ ही साथ वह साल भर में एक साल में यानि 365 दिन में कम से कम 100 दिन कार्ज देने की गरेंटी प्रदान करता है The work provided to rural workers will be the creation of various long term fixed assets यानि दिर्ग काली निश्चीत संपदा का सिर्जन हेतू यह कार्ज किया जाता है जैसे कुवा खोदना या दिर्ग काल तक रहेगा ताला खोदना दिर्ग काल तक रहेगा सड़क का निर्मान नहर का निर्मान ग्रामिन छेत्रों के विकास के लिए इसकी आवस्यक्ता है और यह दिर्ग काल तक यह इस से फाइदे होंगे ग्रामिन छेत्रों में जो untapped labor है जो बेकार बैठे हुए हैं वह बेकार बैठे मजदूर का सदूपयोग करता है यह मन रेगा इसका key objective क्या पहला key objective है पहला उदेश यह है ग्रामिन छेत्रों में रोजगार पैदा करने generation of paid rural employment ऐसा rural employment जिस पे payment किया जाता है दूसरा 100 दिन कम साल में कम से कम 100 दिन कार्ज देने का प्राधान है employment will be provided not less than 100 days in a year for each worker who volunteers for unaskilled labor तीसरी बात है कि ग्रामिन गरीबों को मजबूत आजिविका देता है proactively ensuring social inclusion by strengthening livelihood base of rural poor चौथा जो key objective है कि creation of durable assets in rural India ग्रामिन छेत्रों में वैसे asset को विकसित करें वैसे asset को समपदा को सिर्जित करें जो टिकाव हो लंबे समय तक लाप प्रदान करें जैसे कुआ, तालाव, नहर, रुसड़क, आदे पच्मा है कि reduce migration of people from rural areas to urban areas ग्रामिन छेत्रों से जो सहरी छेत्रों में प्रवजन हो रहा है, जनजाती एवं महला को इसमें प्राथ्मिता देना है, महलाओं में कम से कम टोटल का one third महला लेबर होना चाहिए, और ये सभी BPL केटेगरी के हों, below poverty level केटेगर हाउस होल्ड हों, यह प्राथ्य ओदेश से है, below poverty काईन के नीचे जो गुजर बसर करते हैं, उनको इसमें काम देना है, अठमा, to merge the following ongoing program, जो प्रोग्राम चल रहे थे पहले से, जैसे संपूर्ण ग्रामीन रोजगारी ओजना, नेशनल फूड और वर्क प्रोग्राम, इस सब को मिला करके, मनरेगा के तहती एक छत्री के नीचे ला दिया गया है, और नम्मा है, फोकस अब दा एक्टी जोन बर्किंग, related to water conservation and drought proofing, यानि कि जलसन रक्षन और सूखा से बचाओ, यह इस पर एक्ट का मुख़्ी फोकस है, इंकाम करने का, फिर eligibility क्या है, कि eligibility criteria has been kept simple, so as to provide advantages to maximum rural poor people, ग्रामीन छेत्रों के अधिक्तम गरीबूं को लाव मिले, इसके लिए बहुत ही simple criteria बनाया गया है, जिसके माध्यम से काम दिया जा सके, क्या है वो criteria, वो अप्यक्ति जिसको काम देंगे, वो पहला must be a citizen of India, भारत का नागरी को, दूसरा job seekers completed the age of 18 years of age, at the time of application, जब application डाल रहा हो, उसकी नियुनतम आयू 18 बर्स होना चाहिए, और तिसरा job seekers, या अप्लिकेंट जो आवेदन करता है, must be a part of local household, या local ग्राम पंचायत, यानि अस्थानिये परिवार का हो, अस्थानिये ग्राम पंचायत से आता हो, अप्लिकेंट्स मस्ट वोलंटियर फोर अनिस्किल्ड लेबर, वह जो आवेदक है, स्वेक्षा से अकुसल लिस्रम की चाहत रखता हो, पाचमा है, जिला में सभी गाउं के लिए ये लागू होगा, ऐसा नहीं कि कोई गाउं छोड़ दिया जाएगा, अप्लिकेंट्स वोल फिलेजेंट्स इन दिस्टिक्ड और छट्टा है, भारत सरकार के द्वारा या राजी में सभी जिलूं के ग्रामीन छेत्रों के लिए मनरेगा लागू किया, इसकी विशेष्टा जो है वो देख लिए हैं कि गीप्स लीगल गरेंटी और बेज इंप्लॉयमेंट, रोजगार देने की कानूनी गरेंटी प्रदान करता है, वो इज विलिंग टू डू अनिस्किल्ड मैनुवल लेबर, कुसल स्रंप जो करना चाहते हैं, उसको रोजगार प्रदान क्या जाता है, और साल में मिनिमम सो दिन, एभरी रूरर हाउस होल्ड है, राइट टू रेजिस्टर अंडर मन्रेगा, प्रते ग्रामीन को मन्रेगा के अंदर अपना नाम दर्ज कराने का अधिकार है, जॉब कार्ड इसूड बिदू पंदरा डेज, पंदरा दिन के जिस दिन अप्लाई करेगा, कोई भी आवेदक, तो वह उसको पंदरा दिन के अंदर उसे जॉब कार्ड निलगत कर दिया जाएगा, जॉब कार्ड इसूड बिदिन फिप्टीन डेज, फ्रूम देट अप्रेट अप्रेशिप्ट अप्लिकेशन फॉर दो जॉब कार्ड रेइस्ट्रेशन, फिर है मनरेगा, इन भॉल्ब से लार्ज नंबर आप स्टेक होल्डर्स, इसमें स्टेक होल्डर होते हैं, हिस्सेदार होते हैं, गाउं से लेकर राष्टिय लेविल तक ये हिस्सेदार होते हैं, जो अपनी भूमी का आदा करते हैं, पहला मैदूरी चाहने वाले लोग, व ब्लव परखंड अस्तर पर कार्ज करम पदा धिकारी हैं, वह भी हैं, डिस्टिक प्रोग्राम कोडिनेट सर डीपी सी, अस्टेट गवर्मेंट राजी सरकार, मिनिस्ट्री अप रूरल डेवलप्मेंट, ग्रामीन विकास मंत्राले, नागरिक समाच और स्वेंग सहायता समू ये सभी इसके हिस्सेदार होते हैं, अस्टेक होल्डर होते हैं, विकेम एक्टिव अंडर मन रहेगा टू हेल्प दपीपुली नीड, वैसे लोग जो जरुत में मंद हैं, उसको मदद करने के लिए ये हमेशा एक्टिव होते हैं, प्रोसेस क्या है, अप्लिकेशन फोर रे तीन मोड हैं, जिसमें किसी मोड में आप अप्लाई कर सकते हैं, पहला प्रेस्क्राइब फ़र्म निर्धारित है, निर्धारित पर पत्र पर आप भर के दें, दूसरा साधा कागल पर भी लिख दें, अथवा तीसरा मौखिक भी अगर कह दें, तब भी आपको रोजगार प्राफ्त होता है, ये तीन मोड में से कोई एक मोड अपना लें Household as a unit is entitled to register in the scheme और चीम में जो register होगा वह भ्यक्ति का नहीं एक परिवार के नाम से register होगा इस a scheme में परिवार को ही एक एक आई माना जाता है जोग कार्ड अंडर मन्रेगा एक पहचान पत्र के रूप में होता है जोग कार्ड इजे प्राइमरी डोकमेंट टू अइडेंटिफाई एन इंडिविजुलाइज रेस्टर्ड अंडर दैस्कीन बीथ द लोकल ग्राम पंचायत ग्राम पंचायत में अस्कीम के अंतरगत आप रेस्टर्ड है ब्यक्तिगत रूप से यह प्रदर्सित करता है कौन जोग कार्ड आपके पास जोग कार्ड नहीं रहेगा तो आपके पास कोई अधार नहीं है कि मन्रेगा के अंतरगत आप रोजगार पाए पुना जोब कार्ड is an identity कार्ड एक पाचान पत्र के रूप में है जो जिस पर पंजीयन संख्या अंकित होती है पंजी रेश्ट्रेशन नंबर और details of individuals उस ब्यक्ति विशेश का detail भी जोब कार्ड पर अंकित होता है पुना जोब कार्ड protects workers from possible fraud पहुत से लोग रामिन छेतरों में fraud लोग होते है ठग होते हैं जो आपको काम दिलाने के नाम पर आपसे पैसा ठखते हैं तो आपके पास अगर जोब कार्ड है तो आपसे कोई fraudism नहीं कर सकता है जोब कार्ड आपको और एक complete document प्रदान करता है जो to be used by as KYC, know your customer के अंतरगत जोब कार्ड कार्ज करता है इसके अधार पर आप post office में या bank में अपना account भी खुलबा सकते हैं achievement क्या है मन्रेगा provided employment to 4.51 करोर household अभी तक जो record आ रहा है साढ़े 4 करोर परिवारों को इसके अंतरगत रोजगार दिया जा चुका है इसमें समाजिक स्वच्छा दी जाती है for the most vulnerable people living in rural India जो ग्रामीन छेत्रों में हैं उसके लिए by providing employment opportunities वह रोजगार का अवसर्ब देकर उसे मदद करता है लीवली हुट security for the poor वह आजीवका कि सुरच्छा कैसे करता है creation of durable asset जो टिकाव उपादान या टिकाव संपदा का स्रिजन होता है वह आपके लिए भविस में भी काम करता है सड़क बन जाता है पतालाव बन जाता है कुमा बन जाता है यह मनरेगा रहे अनर है लेकिन ग्रामीन छेत्रबालों को इसे फाइदा होता रहेगा उन्नत जल सुरक्षा इंप्रूवड वाटर सेक्यूरिटी आपको देता है स्वाइल कंजर्वेजन की सेक्यूरिटी देता है हाईयर लेंड प्रोड़क्टिवीटी की सेक्यूरिटी देता है ड्रोड प्रूफिंग एंड फ्लड मैनेजमेंट रूरल इंडिया में ग्रामीन भारत में इससे भी फाइदे होते हैं इस यहां भी उपलब भी देखी जाती है पुना हैं इंपावर्मेंट की जहां तक बात है ससक्तिकरन की बात जो है ससत्मोस्ट डिसअडवांटेज्ट पीपल जो हैं खास करके अनुसुचित जन जाती के लोग और महिला तीन लोग जिन्हें डिसअडवांटेज्ट गूरूप में रखाज गया है अभी बंचित मा प्रदाना जाता है इन लोगों का ससक्तिकरन होता है थूद प्रोसेस ओप राइट बेस्ट लेजिसलेशन यानि समाजिक अस्तर पर अभिवंचित वर्क के लोगों को आधिकार अधारित कानून के द्वारा ससक्तिकरन प्रदान कह जाता है यह विजयोजना विकेंदरी करने पर बल देता है विकेंदरी करत करित होता है इससे उसका ससक्तिकरन होता है पुनह इनकरेजिंग पार्टिसिपेटरी प्लानिंग प्लानिंग जो बनती है लोग भागीदारी के अधार पर बनती है थूरू कनभर्जेंस ओब भैरियस एंटी कोवर्टी एंड लीवली हुड इनिसियेटिव्स जो गरीबी दरीदरता हटाने वाली योजना है उसको मिलाते हुए लोगों की भागीदारी के अधार पर यह रोजगार परदान के जाता है ताकि उनकी गरीबी दूर हो सके इनकरेजिंग डेमोक्रैसी एट ग्रासरूट लेबल ग्रामीन छेतर पर चुकी लोग भागीदारी की जाती है प्लानिंग में सब लोगों की भागीदारी की जाती है इसलिए वहाँ परजातांत्रिक ससक्तिकरन होता है परजातंत्र की विशेष्ता गाउन लेबल तक आ जात पंचायती राज इंस्टिचूशन ससक्त हो जाता है इफेक्टिंग ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी एंड एकांटेबिलीटी इन गवर्नेंस और इसमें पारदर्सिता आती है विश्वसनियता आती है इस तरह से आपको मनरेगा पर एक समुचित और संतुलित ज्ञान प्रदान क के लिए खास करके रिजिनल प्लानिंग के संदर्म में विशेष लावदायक सिध होगा थैंक्स तो अल अफ्यूँ